वेलकम फ्रेंड्स हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स ये Rajasthan CHO का ओरिजिनल पेपर है 2020 का, इसलिए स्किप मत करें और पूरा वीडियो अच्छे से वॉच करें। तो फ्रेंड्स पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। सिंपल क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका right answer. When is celebrating world health day? बताएं फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप तुरंत आंसर दे सकते हैं, गेस करें। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में आंसर भी दें। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी फ्रेंड्स राइट होगा, 7 अप्रैल। फ्रेंड्स ये क्यों 7 अप्रैल को ही मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ की जो स्थापना है वो फ्रेंड्स 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। 7 अप्रैल 1948 को हुई थी डब्ल्यू एच ओ की जो स्थापना हुई थी फ्रेंड्स। तभी से 7 अप्रैल 1948 से एवरी ईयर ये वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 2 है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है friends, who is the president of India? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Who is the president of India? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे प्रेसिडेंट की बात हुई, who is the president of India, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि प्रेजेंट में कौन है। देखिए फ्रेंड्स ये श्री रामनाथ कोविंद, ठीक है, ये जो श्री रामनाथ कोविंद हैं, ये जो पिछली पंचवर्षीय योजना, सॉरी यहाँ पे जो पिछली पंचवर्षीय में ये रामनाथ कोविंद थे। लेकिन अब अगर हम बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे पूछा है प्रेजेंट की बात हो रही, हु इज, ठीक है, तो प्रेजेंट की बात कर रहा है यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि कौन है अभी। तो फ्रेंड्स अभी द्रौपदी मुर्मू हैं, ठीक है, राष्ट्रपति हैं Draupadi Murmu. Who is the president of India? Bharat के जो राष्ट्रपति हैं वो अभी प्रेजेंट टाइम द्रौपदी मुर्मू हैं और इससे पहले फ्रेंड्स रामनाथ कोविंद थे। तो चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 3 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 3 को और आंसर दें फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए when was came into force MTP act in India? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। कहा जा रहा है कि when was came into force MTP act in India, medical termination termination of pregnancy act कब लागू किया गया था फ्रेंड्स, फोर्सफुली कहा गया है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, 1972, 1972 में लागू किया गया था। यहाँ फ्रेंड फ्रेंड्स अगर यहाँ पे इनटू फोर्स ना दिया होता और केवल दिया होता कि when was came MTP act in India, तो फ्रेंड्स तब होता आपका 1971, ठीक है, जो एमटीपी एक्ट है, मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट जो बना था, ये 1971 में लागू हुआ था। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स दिया गया है कि केम इनटू फोर्स एमटीपी, ठीक है, बलपूर्वक यहाँ पे, तो ये फ्रेंड्स 1972 में बना था। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लें ताकि कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे the medical termination of pregnancy act was enacted by the Indian Parliament in 1971, ठीक है। जो भारतीय पार्लियामेंट है उसमें जो एक्ट ये बना, जो लागू हुआ था फ्रेंड्स, ये 1971 में लागू हुआ। एंड इन्होंने कहा कि and came into force from 1 April 1972 में, ठीक है। यहाँ पे आपने क्वेश्चन पे देखा होगा कि इनटू फोर्स, ठीक है, इनटू फोर्स एमटीपी एक्ट की बात की गई, तो यहाँ पे 1 अप्रैल 1972 में लागू हुआ। The MTP act was again revised in 1975 में। अगर एमटीपी एक्ट दोबारा रिवाइज्ड कब हुआ, तो फ्रेंड्स ये 1975 में रिवाइज हुआ था। The MTP act lays down the condition under which of pregnancy can be terminated, the person and the place to perform it. तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 4 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 4 को और बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन नंबर 4 है, पढ़ें से फ्रेंड्स अच्छे से और आंसर दें, बताएं क्या होगा इसका right answer. Which one disease is eradicated from India, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Which one disease is eradicated from in India, बताएं फ्रेंड्स भारत से आ, कौन सी बीमारी है जिसका उन्मूलन कर दिया गया है, कौन सी बीमारी है किसी एक का फ्रेंड्स यहाँ भारत से उसका उन्मूलन कर दिया गया है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए यहाँ पे टीबी, मलेरिया, पोलियो और एड्स। तो देखिए फ्रेंड्स एड्स तो संभव नहीं है, ठीक है, और यहाँ पे देखिए मलेरिया का भी उन्मूलन नहीं हुआ, ना कि टीबी का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पोलियो का उन्मूलन कर दिया गया है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका 5 नंबर क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। फ्रेंड्स ये देखिए ओरिजिनल पेपर है 2020 में जो Rajasthan CHO का पेपर पूछा गया था, सेम पेपर है, ठीक है, जितने भी क्वेश्चन है बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन पूछे गए थे 2020 में, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था। बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. Who is known as the father of green revolution, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ग्रीन रिवोल्यूशन की फादर कौन है फ्रेंड्स, ठीक है, या किसे जाना जाता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर।
और फ्रेंड्स देखिए जो भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन ऑफ फादर हैं, ठीक है, ये फ्रेंड्स एम एस स्वामीनाथन है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन आपका सी राइट होगा, एम एस स्वामीनाथन। क्रांति का जनक कहा जाता है, ठीक है, ग्रीन रिवॉल्यूशन का जनक किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है इंडिया में। चलिए क्वेश्चन नंबर छः है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर छः को और आंसर दें। When was started Swachh Bharat Abhiyan in India? देखिए ये तो सभी को पता है फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। और आपने जब मोदी जी 2014 में आए थे तभी ये लागू हुआ था। ये तो सभी को पता है कि स्वच्छ भारत अभियान जो शुरू हुआ था, कार्यक्रम शुरू हुआ था फ्रेंड्स, ये लागू हुआ था, तो ये कब स्टार्ट हुआ था सभी को पता है फ्रेंड्स। और इतना तो पता है कि मोदी जी जब आए थे 2014 में, ठीक है, लोकसभा में इलेक्टेड होकर चुनकर, तभी ये लागू, जब प्रधानमंत्री मोदी जी 2014 में मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे तभी ये लागू किया गया था, ठीक है। अब बताएं फ्रेंड्स, अब डेट आपको बतानी है, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये देखिए गांधी जयंती के दिन लागू हुआ था 2 अक्टूबर को, ठीक है, 2 अक्टूबर 2014 को लागू किया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 से लागू हुआ था। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सात है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन नंबर सात अच्छे से पढ़ लें उसके बाद आंसर दें। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पे। Which process is responsible for global warming? Global warming के लिए फ्रेंड्स कौन जिम्मेदार है, ठीक है, विच प्रोसेस, कौन सा प्रोसेस है जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए फ्रेंड्स जिम्मेदार है। देखिए यहाँ पे ग्रीन हाउस इफेक्ट हो गया, फायर इन चारकोल माइंस हो गया, ड्राई फार्मिंग या फिर आपका मानसून। बताएं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा होगा, कभी भी पढ़ा होगा तो आप आसानी से आंसर दे पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट, ठीक है, ग्रीन हाउस इफेक्ट ये फ्रेंड्स ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उत्तरदायी है, जिम्मेदार है। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एट है, क्वेश्चन नंबर आठ, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ को पढ़ें अच्छे से उस और आंसर दें। Which disease is transmitted from feco oral route except? Guess करें क्या होगा इसका right answer. Which disease is transmitted from feco oral route except, क्या होगा इसका राइट आंसर फ्रेंड्स? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, सिवाय इसके कि कौन सा रोग फेको ओरल मार्ग के मार्ग के द्वारा फैलता है। बताएं फ्रेंड्स, एक को छोड़कर बाकी कौन सा फ्रेंड्स रोग है जो कि फेको ओरल मार्ग के द्वारा फैलता है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें। तो देखिए फ्रेंड्स मीजल्स, ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा, मीजल्स। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फ्रेंड्स नौ है, बताएं क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़ें अच्छे से और आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर। मैंने बताया था कि बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे गए हैं 2020 में Rajasthan CHO में।
और अभी तीन तारीख को Rajasthan CHO का फिर से एग्जाम है फ्रेंड्स। तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका most common cause of death in diarrhoea. बताएं क्या होगा इसका right answer friends, most common cause of death in diarrhoea. Friends बहुत ही मतलब सबसे कॉमन कारण बताना है आपको कि डायरिया में जो डेथ होती है उसके बारे में पूछा जा रहा है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए सभी को पता है फ्रेंड्स कि जब डायरिया होता है तो फ्रेंड्स दस्त दस्त वगैरह हो जाते हैं तो उसमें पानी की कमी हो जाती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पानी की कमी हो जाती है, इसलिए डिहाइड्रेशन हो जाता है। क्या हो जाता है? डिहाइड्रेशन हो जाता है। जब पानी की कमी हो जाती है डिहाइड्रेशन, तो फ्रेंड डेथ होने के जो चांस हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो डायरिया में सबसे ज़्यादा क्या होता है फ्रेंड्स? डिहाइड्रेशन होता है, जिससे डेथ हो जाती है। ठीक है, ये मोस्ट कॉमन है फ्रेंड्स, मोस्ट कॉमन काज है जिससे कि डायरिया में लोगों की डेथ हो जाती है, तो ये डिहाइड्रेशन के कारण ऐसा होता है। चलिए फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दस है, टेन नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर कि most common cause of under five mortality. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer, most common cause of under five mortality. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच वर्ष से कम आयु की मृत्यु का सबसे आम कारण क्या है। Most common cause of under five mortality, पाँच वर्ष से जो कम के बच्चे हैं उनकी मृत्यु का सबसे आम कारण क्या होता है फ्रेंड्स। तो देखिए सभी को मालूम है, अगर आपने पढ़ा है अच्छे से तो सभी को पता होगा फ्रेंड्स कि न्यूमोनिया होता है। ठीक है, पाँच वर्ष से कम आयु के जो बच्चे होते हैं उनकी मौत का जो कारण होता है फ्रेंड्स वो न्यूमोनिया है। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे इलेवन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर इलेवन को पढ़ें और आंसर दें। Normal capillary time in children, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें अच्छे से फ्रेंड्स बताएं। Normal capillary time in children, बच्चों में सामान्य केशिका समय है। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन बी आपका राइट होगा, ये तीन सेकेंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बारह है, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, पढ़ें क्वेश्चन को और आंसर दें। अच्छे से पहले पढ़ लें क्वेश्चन को, अच्छे से पढ़ लें तभी आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। Which milestones developed in six month old baby, तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताएं which milestone developed in six month old baby, छः महीने के बच्चे में कौन से मील के पत्थर विकसित हुए हैं? तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी फ्रेंड्स राइट होगा, able to sit with support. ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, able to sit with support. चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे CHO में, राजस्थान के CHO में 2020 में। क्वेश्चन है normal weight of a newborn at birth in India. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Normal weight of a newborn at birth in India, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पूछा जा रहा है कि नॉर्मल वेट, ठीक है, न्यू बॉर्न का जो नॉर्मल वेट है, जो नवजात बच्चे पैदा होते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे भारत में, उनका वेट पूछा गया, नॉर्मल वेट कितना होता है फ्रेंड्स, सामान्य वेट जो है फ्रेंड्स वजन कितना होता है newborn at birth in India. ठीक है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स कितना होता है, ऑप्शन सी आपका राइट होगा, 2.5 से 3.5 केजी। ठीक है, ढाई किलो से साढ़े तीन किलो के बीच में फ्रेंड्स ये सामान्य वेट होता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 14, क्वेश्चन नंबर 14 है और बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। मिनिमम टाइम, सॉरी यहाँ पे minimum time for KMC kangaroo mother care in a session. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Minimum time for kangaroo mother care in a session, guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए फ्रेंड्स क्या होगा, one hour, option A right होगा, एक घंटा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका पंद्रह है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Labour rooms temperature should be maintain maintained. Labour room का जो टेम्परेचर है फ्रेंड्स कितना रहना चाहिए, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Labour room temperature should be maintained, कितना मेंटेन रखना चाहिए। लेबर रूम का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो कितना मेंटेन रखना चाहिए फ्रेंड्स, बनाए रखना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी फ्रेंड्स राइट होगा, 26 से 28 सेंटीग्रेड। ठीक है, 26 से 28 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे आपका, आपका बी राइट होगा। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 16 है, 16 नंबर क्वेश्चन है और बताएं क्या होगा इसका right answer. Which immunoglobulin abundantly present in human milk, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Which immunoglobulin कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन है जो एबंडेंटली प्रचुरता से present in human milk, human milk में फ्रेंड्स प्रचुरता से पाया जाता है? बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। कहा जा रहा है कि विच इम्यूनोग्लोबुलिन, कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन है जो आ, क्या कहते हैं कि abundantly present in human milk, मानव के दूध में प्रचुरता से पाया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आईजीए, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, आईजीए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फ्रेंड्स सत्रह है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, कई बार आपने पढ़ा होगा और सभी को पता होगा फ्रेंड्स। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में आप आंसर दें। Route of BCG vaccine, BCG vaccine vaccine किस रूट से दी जाती है फ्रेंड्स? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। बीसीजी जो वैक्सीन है वो किस रूट से दी जाती है? तो देखिए फ्रेंड्स ये इंट्राडर्मल रूट से दी जाती है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा, इंट्राडर्मल रूट से दी जाती है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर दें फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका right answer. Koplik spot is the cardinal sign of, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है friends, Koplik spot is the cardinal sign of. तो फिर फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, मीजल्स, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा, Koplik spot is the cardinal sign of measles. चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फ्रेंड्स उन्नीस है और पढ़ें क्वेश्चन नंबर उन्नीस को और आंसर दें। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. Beneficiaries, beneficiaries of ICDS scheme, बताएं फ्रेंड्स, बताएं friends beneficiaries of ICDS scheme. जो फ्रेंड्स ये आईसीडीएस है, गेस करें, पहले आप आंसर दें फ्रेंड्स, ठीक है, और आईसीडीएस का पूरा नाम जरूर बताएं। वैसे फ्रेंड्स हम आईसीडीएस का पूरा नाम आपको बता दे रहे हैं कि इसका पूरा नाम होता है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, ठीक है, यहाँ पे स्कीम नहीं होता, ठीक है, आई क्योंकि स्कीम दिया होता है फ्रेंड्स, आप गलती से कभी कभी गलती करके चले आते हैं, ठीक है, इसका होता है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। अब बताएं फ्रेंड्स इसका ऑप्शन राइट कौन सा होगा, गेस करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, ए और बी, ठीक है, ए और बी दोनों। Greater than six year old children and pregnant and lactating women, pregnant and lactating womens, ठीक है, तो आपका ए और बी दोनों, तो यहाँ पे ऑप्शन डी फ्रेंड्स राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बीस है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Rich source of calcium, calcium का समृद्ध स्रोत बताना है फ्रेंड्स, ठीक है, रिच सोर्स बताना है। बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
Rich source of calcium. तो देखिए यहाँ पे मिल्क है जो फ्रेंड्स, ये कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा माना जाता है फ्रेंड्स? दूध। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 21, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, all of the following micronutrient except. बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. All of the following micronutrient except. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप ऑप्शन डी आपका राइट होगा, विटामिन्स। ठीक है, all of the following micronutrient except. ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी फ्रेंड्स राइट होगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 को पढ़ लें और आंसर दें। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप देखकर तुरंत आंसर दे सकते हैं। कहा जा रहा है कि which one is the water soluble vitamin. कहा जा रहा है कि जल में घुलनशील विटामिन। तो देखिए फ्रेंड्स सभी को पता है कि जल में घुलनशील बी और सी, बी और जो सी विटामिन है फ्रेंड्स ये क्या है, जल में घुलनशील है। और ए डी ए के, ए डी ई और ये के, ये फ्रेंड्स वसा में घुलनशील है, जो आपके फैट है उसमें घुलनशील है। ठीक है, फैट में घुलनशील विटामिन है ए डी ई के। और वसा में सॉरी वाटर में घुलनशील विटामिन, जो वाटर सोल्यूबल विटामिन जो है फ्रेंड्स ये बी सी है, जल में जो घुलनशील विटामिन है बी और सी। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी विटामिन सी। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 23 है, पढ़ें क्वेश्चन नंबर 23 को। Rich source of vitamin E, vitamin E का फ्रेंड्स समृद्ध स्रोत बताना है, सबसे ज़्यादा विटामिन ई किससे प्राप्त होता है। Rich source of vitamin E, option आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, बताएं क्या होगा इसका right answer. Rich source of vitamin E. तो देखिए फ्रेंड्स ये सनफ्लावर ऑयल, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, सनफ्लावर ऑयल। या फिर फ्रेंड्स ये अंकुरित अनाज, अंकुरित अनाज से भी बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्रेंड्स हमें vitamin D sorry vitamin E प्राप्त होता है। और विटामिन ई को फ्रेंड्स ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। विटामिन ई जो है आपकी ये ब्यूटी विटामिन के नाम से जाना जाता है, समृद्ध सौंदर्य का विटामिन भी से कहा जाता है, सौंदर्य का विटामिन भी कहा जाता है या फिर ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। और फ्रेंड्स इसकी कमी से बांझपन भी हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 24 है, 24 नंबर क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Deficiency of vitamin C lead to which disease. देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया फ्रेंड्स, 2020 में जो पेपर आया आपका Rajasthan CHO का, देखिए इतना ज़्यादा सिंपल है कि कोई भी कर सकता है आसानी से फ्रेंड्स, हंड्रेड से हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चन कर सकता है इसमें। Deficiency of vitamin C lead to which disease, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर।
देखिए नाइट ब्लाइंडनेस, तो देखिए तो गलत हो जाएगा क्योंकि ये हो ही नहीं सकता। यहाँ डिफिशियंसी ऑफ विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से पूछा गया है। तो यहाँ पे विटामिन सी की कमी से देखिए फ्रेंड्स नाइट ब्लाइंडनेस तो होगा नहीं, नाइट ब्लाइंडनेस होगा फ्रेंड्स विटामिन ए की कमी से, ठीक है, विटामिन ए से रेटिनॉल कहा जाता है। स्कर्वी फ्रेंड्स क्या होता है, ये जो स्कर्वी है ये विटामिन सी की कमी से होता है फ्रेंड्स, स्कर्वी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी है ये आपका राइट होगा। और जो रिकेटस जो है फ्रेंड्स इसे सूखा रोग भी कहा जाता है, ठीक है, ये फ्रेंड्स विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी को फ्रेंड्स इसकी, इसका जो रासायनिक नाम है वो कैल्सीफेरॉल है। और फ्रेंड्स जो बेरी बेरी है ये विटामिन बी वन की कमी से होता है, बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन की कमी से होता है, इसे फ्रेंड्स थायमीन भी कहा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, बताएं क्या होगा इसका right answer. In a baby complementary food should be started at, start at, बताएं क्या होगा इसका right answer. In a baby complementary food should be start at, guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए यहाँ पे कंप्लीमेंट्री फूड की बात की कि कब स्टार्ट कर देना चाहिए एक बेबी में, तो फ्रेंड्स जब बेबी सिक्स मंथ का हो जाए तो स्टार्ट कर देना चाहिए। यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा। और चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छब्बीस है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस को पढ़ें और आंसर दें। Which nutrient is essential for tissue repair, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें फ्रेंड्स कि which nutrient is essential for tissue repair. यहाँ पे फ्रेंड्स ऊतकों को रिपेयर, ठीक है, रिपेयर करने की बात की जा रही है कि which nutrient, कौन सा न्यूट्रिएंट है जो फ्रेंड्स आवश्यक है for tissue repair, tissue repair के लिए फ्रेंड्स कौन सा न्यूट्रिएंट आवश्यक है। तो देखिए फ्रेंड्स सभी को पता है फ्रेंड्स जो आपका प्रोटीन है ये फ्रेंड्स मरम्मत के काम में आता है, ठीक है, टिश्यू ऊतकों के मरम्मत के काम में आता है, टिश्यू रिपेयर करने के काम में आता है फ्रेंड्स। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा क्योंकि प्रोटीन का काम ही है फ्रेंड्स टूटे फूटे भागों की मरम्मत करना, ठीक है, जो प्रोटीन है इसका काम ही है टूटे फूटे भागों की मरम्मत करना। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को पढ़ लें। All of the following clinical features seen in dengue fever except, guess करें फ्रेंड्स क्या होगा इसका right answer. All of the following clinical features seen in dengue fever except. तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे low grade fever, option B आपका राइट होगा, लो ग्रेड फीवर, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। तो फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, फुल फॉर्म ऑफ वीवीएम, बताएं फ्रेंड्स क्या होगा इसका राइट आंसर। वीवीएम गेस करें वीवीएम का पूरा नाम क्या होगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बी वी एम का जो पूरा नाम है वैक्सीन वायल मॉनिटर, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा, वैक्सीन वायल मॉनिटर होगा, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। फ्रेंड्स ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर फ्रेंड्स किसी भी क्वेश्चन पे आपको कोई प्रॉब्लम हो या फिर फ्रेंड्स कोई क्वेश्चन ना समझ में आया हो या फिर कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप नंबर पर पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है friends eight double zero eight double zero nine zero three one six eight zero. Friends हम जितनी भी जानकारी है, कोई भी अपडेट होती है वैकेंसी को लेकर या फ्रेंड्स और भी अदर आ, कोई भी अपडेट होती है तो हम इसी ग्रुप पर फ्रेंड्स देते हैं, ठीक है। और जब भी लाइव क्लासेस स्टार्ट होती हैं तो फ्रेंड्स हम फ्री ऑफ कास्ट पढ़ाते हैं। लाइव ऑफ क्लास जो देते हैं, लाइव क्लासेस देते हैं, वो फ्री ऑफ कास्ट होती हैं। तो फ्रेंड्स आप हमारे इस नंबर पर हमें हाई लिखें, अपना नाम, अपनी क्वालिफिकेशन लिखें, हम आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे। और जैसे ही कभी लाइव क्लासेस शुरू होती हैं तो आपको लिंक मिल जाएगा और आप डायरेक्ट लाइव हो सकते हैं फ्रेंड्स। और कोई भी अपडेट होगी सबसे पहले हम इसी ग्रुप पर अपडेट देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.